हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं खड़े रहकर सारवचन एक नलों से पानी भर कर महिलाओं को सर पर मटके उठा कर लाना पड़ता है जी हाँ ये प्रत्यक्ष नजारा जागरुप टिवी ने अपने कैमरे में उस समय कैथ किया जब जबाए के सारवचन एक नल पर लंबी लाइनों में पानी भरने के लिए बरतनों की लाइन लगी देखी जबकि आसपास के ग्राम पंचायत शेत्रों में लोगों के घर-घर तक पानी पहुचता है लेकिन एक ऐसी भी ग्राम पंचायत है जहाँ पर वाट संख्या 4 वच्छे में करीब देड़ साल पूर्व घर-घर नल कनेक्शन के लिए पाइपलाइन बिच्छाई गई है लेकिन अभी तक नलों से पानी की बून तक नहीं टपकी है हलाकि इस मामले को लेकर ग्राम पंचायत, ग्राम विकास, अधिकारी वा सरपंच का कहना है कि गाउं में विवाद के माहौल को देखते वे एक वाट में पाइपलाइन बिच्छाणी बागी है जो बजट के अभाव में पाइपलाइन नहीं बिच्छाई गई है वाट संक्या 5 में पाइपलाइन बिछाने के बाग घर-घर में पानी की सप्लाई शुरू की जाएगी लेकिन ग्राम पंचाय द्वारा वाट संक्या 5 में पानी की सुविधा के लिए सारवजनिक नल लगाया जा रहा था जहां पर कुछ लोगों द्वारा आपती जताते वे कारे रुखाने का प्रयास किया गया लेकिन ग्राम पंचाय द्वारा बैटक में सारवजनिक नल लगाने के लिए प्रस्ताफ पारित किया गया जिसको लेकर सारवजन एक नल लगाने के लिए कारे प्रारम किया गया है जागरूप टेवी के संभात अता से बात करते वे प्रवीन कुमार सिंगल उकसर पंच बलूपुरा इनों नहीं ये कहा जागरूप टेवी के संभात अता से बात करते वे ग्रामिन महिला इनोंने इस तरह से अपनी बात रखी जागरूप टेवी के अता से गया है